Hello everyone, how are you? Students, मैं सुरेंदर कुमर, Lecturer in English, आपका इस सेशन में स्वागत करता हूँ और आज हम यहाँ पर सीखने वाले हैं How to write sentences in simple present tense चलिए students, continue करते हैं और जल्दी जल्दी चलते हैं हाँ, एक चीज मैं आपसे एक कहना चाहूँगा कि आपने वीडियो को पूरा देखना है, complete देखना है, one to last ताकि आप बहुत सारे वाक्यों को देखकर simple present tense के sentences को लिखना अच्छे से सीख जाएं चलिए students, continue करते हैं Students, आपको यहाँ पर यह दो पॉइंट सीखने हैं यह दो पॉइंट आपके लिए बहुत important है, बहुत महतपूर्ण क्या है यह दो पॉइंट? अगर आपका subject अगर subject जो आपके पास sentence लिखा हुआ है अगर वो subject शुरू हो रहा है I से we, you, they या कोई plural है तो आपने केवल first form का प्रियोग करना है only first form of verb का प्रियोग करना है यह point आपने अच्छे से याद रखना है दूसरा point अगर आपका subject होता है he, she, it, कोई नाम या कोई और singular अगर आ जाता है तो उसके में आप क्या करेंगे? वर्ब की first form के साथ S या E S का यूज़ करेंगे यानि ये दो point पर आपका पूरा का पूरा simple present tense के जो sentences है वो केवल इन्ही दो points के understanding पर ठिके हुए है जैसा आप यहाँ पर करेंगे वैसे ही आप आगे जाकर जो है इस tense को और इसके sentences को अच्छे से सीख पाएंगे चलिए, आगे चलते हैं अब देखिए sentence structure में पहले भी कई बार मैंने जिकर किया है कि जब हम affirmative sentences बनाएंगे simple present tense की अब मैं बात कर रहा हूँ तो हमारे पास subject हमें चाहिए हमें affirmative sentences में helping verb नहीं चाहिए तो हम केवल main verb यहाँ पे लेंगे और हमें object चाहिए object हो ना हो वो इक अलग बात है बट हम लिखने मैंसी रखेंगे अब देखिए example में मेरा subject मैंने लिया I अब मैंने बताया था कि अगर हमारा subject I हो और V हो तो हम verb की केवल कौन सी form परियोग करेंगे first form का परियोग करेंगे तो मैंने कौन सी form लगाई play football दूसरे में we fly kites यानि मैंने बर्ब की first form के साथ कोई S या ES का परियोग नहीं किया और example देखिए they run a race they, they भी क्योंकि plural की तरह use है तो run a race I cook food once daily अब देखिए my parents parents में कौन मम्मी भी और पापा भी तो दोनों होगे तो यह plural हुआ तो इसमें भी हमने वर्ब की केवल first form का use किया आपको बहुत ध्यान से यही चीज ध्यान करनी है कि मैंने कहां वर्ब की first form लगानी है और कहां first form के साथ S या ES लगाना है आगे देखते हैं अब देखिए कुछ example है जहाँ पर हमने first form के साथ S या ES लगाना है Students अगर आपको point number 2 याद हो गया हो तो क्या लिखा था हमने वहाँ अगर subject किसी sentence का he, she, it कोई नाम या singular हो तो वर्ब की first form के साथ हम क्या लगाएंगे S या ES तो हमारे या subject क्या है he तो वर्ब की first form के साथ क्या लगेगा S या ES तो play के साथ लगा S plays She flies kites सुरिंदर कुमार अब एक ही वेक्ती का नाम है teaches us English My brother works क्योंकि brother आपका singular है works in a factory Students आप मान के चलिए अगर my brothers हो जाता तो क्या work आता या works आता ये आपके सोचने के लिए है वही table number 1 और उसी का point number 2 ये आपको ध्यान करना है अब देखते है negative sentences Students negative sentences जब हम simple present tense के करेंगे तो हमें अब helping verb की आवशक्ता पढ़ने वाली है negative sentence बिना helping verb के नहीं बनेगा चलिए देखते हैं अगेन वही दो point होंगे आपके पास अगर आपका subject sentence जो आपके सामने है उसमें I है V है U है दे है या कोई और plural है तो हम do not और उसके बाद वर्व की first form लगाएंगे इसी तरह अगर आपका जो sentence सामने लिखा हुआ है he, she, it कोई नाम या कोई दूसरा singular है तो हम does not लगाएंगे और students ध्यान रखना है जब एक बार हम does not का use कर लेंगे तो वर्व की first form रह जाएगी उसके साथ S E I A E S नहीं लगाएंगे क्यों? क्योंकि जो वर्व की form का S E I A E S था वो does में चला गया है ये गलती आपने भूल कर भी नहीं करनी है sentence, example देखेंगे अब हम यानि आप सबसे पहले pattern देख लीजिए subject लिखेंगे helping verb लिखेंगे not लिखेंगे main verb और object I do not play football I do not play football We do not go for a walk daily यानि I और we के साथ हमने do not लगाया फिर play लगाया हमने S E I S नहीं लगाना था कुछ और example He does not play football यानि जैसी subject बदला है तो हमारा do और does का जो use है वो change हो जाता है I do, we do, he does she does इसी तरह है my mother my mother भी singular होता है तो works all day तो ये positive sentence है affirmative है और उपर के जो दोनों sentences थे वो negative थे ये केवाल आपको difference बताने के लिए यहाँ पे दिया गया है कि जब हम negative बनाएंगे तो S या E S जो आपकी first form के साथ लगना था वो does के साथ चला गया है जैसा आप उपर के दोनों sentences में देख पा रहे होंगे अब बात करेंगे किसकी इंट्रोगेटिव sentences की कि इंट्रोगेटिव sentences में हमने करना क्या है students आपको पता है इंट्रोगेटिव means एक question mark बनाना होता है एक question लगता है वो question क्या होता है कि आपकी helping verb जो है generally sentence से बाहर चली जाएगी helping verb subject, main verb और object तो helping verb आपकी क्या बनेगी does he play football does she fly kites do I walk barefooted यानि जैसा subject होगा do or does का जो use होना है as a helping verb वो depend करेगा आपका subject क्या है अगर subject I है तो do लगाएंगे he है तो does लगाएंगे she है तो does लगाएंगे और जब हम do or does का प्रियो कर लेंगे तो हम केवल वर्प की first form लगाएंगे as या es नहीं लगाएंगे आगे देखते हैं या आप देखिए सभी जो plural है या जिसका जैसा भी sentence structure है वैसा ही हमने use किया है यही use आपको सीखना है कि मैंने रीना के साथ does क्यों लगाया क्योंकि वो एक नाम है और उस एक single नाम आएगा तो उसके साथ does you के साथ नहीं लगाया क्योंकि वो second person है तो इसी तरह से आपने देखते चलना है मैंने और भी बहुत सारे sentences लिए हैं आपके लिए affirmative sentence is subject, main verb, object he lives on milk she goes for a walk my father milks cows Sita learns her lessons यानि आपका subject ही तो वर्ब की first form के साथ है CIS, affirmative sentence she, वही same case my father again singular है Sita, नाम है तो सभी में वर्ब की first form के साथ है CIS Yes और example आपके लिए दिये हुए है subject, helping verb क्योंकि है नहीं लेकिन मैंने आपके लिए लिख दिया है कि affirmative sentences में हमें simple present tense में helping verb नहीं चाहिए तो हम वहाँ नहीं लगाएंगे they, help, yes, yes, yes नहीं लगा I, run, erase we like mangoes you kick the ball यानि इन subjects के साथ verb की only first form लगे negative sentences में he does not play football my mother does not cook food Sarla does not like me she does not cook food यानि आपको do, does का में use जो है सिखा रहा हूँ और बार बार आप प्रेक्टिस करेंगे बार बार आप करेंगे तो उस प्रेक्टिस से ही आप जो है अपनी आपके जो sentence गलत लिखने की एक परंपरा है उसको आप दूर कर पाएंगे negative sentences आगे continue करते हैं I do not hate you you do not kill birds you do not follow us they do not love me आगे देखते हैं intuitive sentences में क्या करेंगे students helping verb को हम subject में पहले ले आएंगे does he go for a walk does my father milk cows does Sita learn her lessons अब do का यूज देखिए do they help the poor do I run a race do we like mangoes और students एक बात ओर आपको ध्यान रखनी है कि आपको last में question mark जरूर लगाना है sign of interrogation जरूर लगाना है interrogative sentences के अंदर एक exercise students मैंने आपके लिए दी है तो इस exercise को आपको करना है इसमें आपने simple present tense he use करना है we live in India केवल आपको यह decide करना है कि इस verb के साथ S या E S लगेगा या नहीं लगेगा यही आपकी जो है पहले जो progress का sign यहाँ पर नजार आएगा we live in India he make mistakes she tell a lie locomotives make a lot of noise they do exercises daily six sentence है I read the tribune his father rebuke him my friend drive a car Rita take coffee twice a day you go to cinema एक assignment students आपके लिए ओर है यहाँ पर आपने एक ही sentence को affirmative sentence negative sentence और interrogative sentences में लिखना है कैसे लिखना है मैं दिखा देता हूँ आपको जैसे आपके वाक्य है I take meal thrice a day we take bath daily he believe me she khaa live near the village temple my friends send me money his father love to play football she hate me they sleep in a big city तो एक sentence मैंने आपके लिए जो है कर दिया है I take meal thrice a day तो affirmative sentence है I take meal thrice a day affirmative sentence है I do not take meal thrice a day यह negative बना दिया हमने इसको और do I take meal thrice a day यह हमने interrogative बना दिया इसी तरह से आपने जो यह 8 sentence जो पर दिये गए थे यह आपने बनाने है इनको आपने करना है तो students इनी शब्दों के साथ मैं खतम करता हूँ उमीद है आपको यह अच्छे से समझ में आ गया होगा Thank you everyone See you soon